नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel Taiyari GK पर। दोस्तों, आज मैं आपके लिए Current affairs का सबसे बेहतरीन टॉपिक vartman me badle gye naam 2021 की डिटेल वीडियो लेकर आया हूं। 2021 के अंदर बहुत से रेलवे स्टेशन, सरकारी संस्थाएं और स्टेडियम का नाम तक भी चेंज हो गए हैं, तो इसलिए ये टॉपिक बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है। तो वीडियो को आप लोग केयरफुली देखिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। पहला क्वेश्चन के लेते हैं, फेसबुक का नया नाम क्या हो गया है? तो इसका सही आंसर है मेटा प्लेटफॉर्म इंक। दोस्तों, फेसबुक का नया नाम बदलकर मेटा प्लेटफॉर्म इंक कर दिया गया है। अच्छे सबको याद रखना है। चलिए एक्स्ट्रा पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं। फेसबुक के संस्थापक और सीईओ कौन है? तो ये हैं मार्क जुकरबर्ग। फेसबुक के संस्थापक और सीईओ हैं मार्क जुकरबर्ग। अच्छे सबको याद रखना है। यहाँ ध्यान दीजिए आप लोग, मेटा का ग्रीक में मतलब बियॉन्ड होता है, यानी हिंदी में से हम सीमा से पार कहते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, बरेली एयरपोर्ट का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो इसका सही आंसर है नाथ नगरी एयरपोर्ट। दोस्तों, बरेली एयरपोर्ट का नाम बदलकर अब नाथ नगरी एयरपोर्ट कर दिया गया है। अच्छे से आपको याद रखना है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, तो आप लोग अच्छे से याद रखिएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के लेते हैं। कानपुर का चकेरी एयरपोर्ट का नाम बदलकर क्या करने की घोषणा हुई है? तो इसका सही आंसर है Ganesh Shankar Vidyarthi airport. Next question के लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, उत्तर प्रदेश के झांसी रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो इसका सही आंसर है लक्ष्मीबाई रेलवे स्टेशन। उत्तर प्रदेश के झांसी रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर अब लक्ष्मीबाई रेलवे स्टेशन कर दिया गया है। अच्छे से आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन के लेते हैं, उत्तर प्रदेश के मंडुआडीह रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो इसका सही आंसर है बनारस रेलवे स्टेशन। दोस्तों, उत्तर प्रदेश के मंडुआडीह रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर अब बनारस रेलवे स्टेशन कर दिया गया है। अच्छे से आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगरतला एयरपोर्ट का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो इसका राइट आंसर है महाराजा वीर विक्रम एयरपोर्ट। अगरतला एयरपोर्ट का नाम बदलकर अब महाराजा वीर विक्रम एयरपोर्ट कर दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन के लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के होशंगाबाद शहर का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो इसका सही आंसर है नर्मदापुरम। दोस्तों, मध्य प्रदेश के जो होशंगाबाद शहर है उसका नाम बदलकर अब नर्मदापुरम कर दिया गया है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के लेते हैं। किस शहर के सर्कुलर रोड का नाम बदलकर अटल जी चौक कर दिया गया है? तो इसका सही आंसर है जम्मू। क्लियर है, चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ट्रेन 18 का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो इसका सही आंसर है वंदे भारत एक्सप्रेस। दोस्तों, जो ट्रेन 18 था उसका नाम बदलकर अब वंदे भारत एक्सप्रेस कर दिया गया है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, तो आप लोग अच्छे से याद रखिएगा।
ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। कोलकाता पोर्ट का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो इसका सही आंसर है श्याम प्रसाद मुखर्जी पोर्ट। दोस्तों, कोलकाता पोर्ट का नाम बदलकर अब श्याम प्रसाद मुखर्जी पोर्ट कर दिया गया है। अच्छे से याद रखिएगा आप लोग। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के गोरखपुर एयरपोर्ट का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो इसका सही आंसर है महायोगी गोरखनाथ एयरपोर्ट। क्या कर दिया गया है? महायोगी गोरखनाथ एयरपोर्ट। उत्तर प्रदेश के गोरखपुर एयरपोर्ट का नाम बदलकर अब महायोगी गोरखनाथ एयरपोर्ट कर दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन के लेते हैं। उत्तराखंड के जिम कार्बेट टाइगर रिजर्व का नाम बदलकर क्या करने की घोषणा है? तो इसका सही आंसर है रामगंगा राष्ट्रीय उद्यान। ठीक है, रामगंगा राष्ट्रीय उद्यान, अच्छे से आप लोग याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। उत्तर प्रदेश के फैजाबाद रेलवे जंक्शन का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो इसका सही आंसर है अयोध्या कैंट। दोस्तों, जो उत्तर प्रदेश के फैजाबाद रेलवे जंक्शन का नाम है उसका नाम बदलकर अब अयोध्या कैंट कर दिया गया है। अच्छे से याद रखिएगा आप लोग। और दोस्तों, मैं जितना क्वेश्चन करा रहा हूँ ये सभी सिलेक्टेड क्वेश्चन हैं, तो आप लोग एक एक क्वेश्चन को अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। यहाँ से क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को हंड्रेड परसेंट मिलने वाले हैं, तो आप लोग एक एक क्वेश्चन को अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो इसका सही आंसर है मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार। दोस्तों, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार का नाम बदलकर अब मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार कर दिया गया है। चलिए एक्स्ट्रा पॉइंट कुछ डिस्कस कर लेते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने 6 अगस्त 2021 को देश के सर्वोच्च खेल पुरस्कार राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार का नाम बदलकर नाम बदलकर मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार कर दिया है। राजीव गांधी खेल रत्न की शुरुआत कब हुई थी? तो ये हुआ था उन्नीस सौ इक्यानवे से उन्नीस सौ बानवे के अंदर। ठीक है, यहाँ देखिए आप लोग, पहली पुरस्कार किसे मिला था? तो ये मिला था विश्वनाथ आनंद को। और ये कब मिला था? तो उन्नीस सौ बानवे के अंदर मिला था। कब मिला था? उन्नीस सौ बानवे में पहली पुरस्कार मिला था विश्वनाथ आनंद को। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। उत्तर प्रदेश के इकाना अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो इसका सही आंसर है अटल बिहारी वाजपेयी अंतर्राष्ट्रीय स्टेडियम। दोस्तों, उत्तर प्रदेश के जो इकाना अंतर्राष्ट्रीय स्टेडियम था उसका नाम बदलकर अब अटल बिहारी वाजपेयी अंतर्राष्ट्रीय स्टेडियम कर दिया गया है और ये लखनऊ में स्थित है। अच्छे सबको याद रखना है, ये स्टेडियम लखनऊ में स्थित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के लेते हैं। विश्व के सबसे बड़े क्रिकेट स्टेडियम मोटेरा स्टेडियम, जिसे हम सरदार वल्लभ भाई स्टेडियम के नाम से भी जानते हैं, का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो इसका सही आंसर है नरेंद्र मोदी स्टेडियम। दोस्तों, जो मोटेरा स्टेडियम था उसका नाम बदलकर अब नरेंद्र मोदी स्टेडियम कर दिया गया है। ठीक है, याद रखिएगा आप लोग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के लेते हैं। हाल ही में जम्मू कश्मीर हाईकोर्ट का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो इसका सही आंसर है जम्मू कश्मीर और लद्दाख हाईकोर्ट। दोस्तों जम्मू कश्मीर हाईकोर्ट का नाम बदलकर अब जम्मू कश्मीर और लद्दाख हाईकोर्ट कर दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन के लेते हैं, किस राज्य की सरकार ने ड्रैगन फ्रूट का नाम बदलकर कमलम फ्रूट रखा है? तो इसका सही आंसर है गुजरात। चलिए एक्स्ट्रा पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं। गुजरात के मुख्यमंत्री कौन हैं? तो गुजरात के मुख्यमंत्री हैं भूपेंद्र पटेल। और गुजरात के गवर्नर कौन हैं? तो गुजरात के गवर्नर हैं आचार्य देवव्रत। याद रखना है आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन के लेते हैं, हावड़ा से कालका मेल ट्रेन का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो इसका सही आंसर है नेताजी एक्सप्रेस। दोस्तों एक्स्ट्रा पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं। रेल मंत्री कौन है? तो अश्विनी वैष्णव। और रेलवे चेयरमैन कौन है? तो ये हैं सुनीत शर्मा। रेल मंत्री कौन है? अश्विनी वैष्णव। रेलवे चेयरमैन कौन है? तो सुनीत शर्मा। याद रखिएगा आप लोग। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। नई दिल्ली के प्रगति मैदान मेट्रो स्टेशन का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो इसका सही आंसर है सुप्रीम कोर्ट मेट्रो स्टेशन। दोस्तों नई दिल्ली के प्रगति मैदान मेट्रो स्टेशन का नाम बदलकर अब सुप्रीम कोर्ट मेट्रो स्टेशन कर दिया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में चेनानी नासरी सुरंग का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो इसका सही आंसर है श्यामा प्रसाद मुखर्जी टनल। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन के लेते हैं, कि इस मेट्रो स्टेशन का नाम राजभोग का नाम पर रखने की घोषणा की गई है? तो इसका सही आंसर है भोपाल मेट्रो स्टेशन। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। असम के बोगीबील पुल का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो दोस्तों असम के जो बोगीबील पुल का नाम था उसका नाम बदलकर अब अटल सेतु कर दिया गया है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, राजस्थान के न्यू का बड़ा रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो इसका सही आंसर है महेश नगर। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। दिल्ली के बाबर रोड का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो इसका सही आंसर है पाँच अगस्त मार्ग। जो दिल्ली के बाबर रोड का नाम था उसका नाम बदलकर अब कर दिया गया है पाँच अगस्त मार्ग। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, हरियाणा के अंबाला बस स्टैंड का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो दोस्तों हरियाणा के अंबाला बस स्टैंड का नाम बदलकर अब सुषमा स्वराज बस स्टैंड कर दिया गया है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, अच्छे सब लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, औरंगाबाद का नाम बदलकर क्या करने की घोषणा की गई है? तो इसका सही आंसर है संभाजीनगर। ठीक है, क्या नाम है? संभाजीनगर। अच्छे सबको याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भोपाल के हबीबगंज रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो दोस्तों, भोपाल के जो हबीबगंज रेलवे स्टेशन था उसका नाम बदलकर अब रानी कमलापति रेलवे स्टेशन कर दिया गया है। क्या किया गया है? रानी कमलापति रेलवे स्टेशन। अच्छे से सबको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के लेते हैं और ये हमारा लास्ट क्वेश्चन है, पुणे के आर्मी स्पोर्ट्स इंस्टीट्यूट स्टेडियम का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो इसका सही आंसर है नीरज चोपड़ा स्टेडियम। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और अपने सभी दोस्तों से शेयर कर दीजिएगा। और दोस्तों इसका पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक दे दिया जाएगा, आप लोग वहाँ से डाउनलोड कर लेना। तो दोस्तों फिर मिलते हैं नए टॉपिक के साथ। Thank you.